प्लीज, आज एक प्रामिस करो कि टेंशन कोई भी हो, सल्यूशन है, कही ना कही उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्माःत्य बिल्कुल नहीं है, कभी नहीं है, किसी हालत में नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज है चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिये खुद कुशी कर लिये शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा एकदम डारिक बोलू दिल से बोलू मेरा पहला नाशनल लवाड जो मुझे आज हमारे आदरनी राश्टर पती जी के हातों से मिलेगा मैं बता नहीं सकता कि कितनी खुशी हो रही है आपको बता जिस दिन इस नाशनल लवाड की अनाउंस्मेंट हुई थी न उस दिन मैं अपनी मां से बात करते हुए अपने बच्पन का एक दिन याद कर रहा था जिस दिन एक्जाम का रिजल्ट आया था और मेरे मांक्स बिलकुल अच्छे नहीं थे आप लोगों से जूट नहीं कहूंगा मैं उस कक्षा में फेल हो गया था रिपोर्ट कार्ड लाते हुए मैं ये सोच रहा था कि आज घर में बड़ी कुटाई होने वाली जा है उस दिन मेरे पिता जी ने मुझे सामने बिठाया और बड़ी शांती से कहा देखो बेटा तुम करना क्या चाहते हो ये बताओ मुझे बताओ करना क्या चाहते हो मैंने का पापा मैं स्पोर्ट में मन लगता है मेरा मैं खेल कूद करना चाहता हूं खिलाडी बनना चाहता हूं उन्होंने का ठीक है फिर उसमें ध्यान दो हम सपोर्ट करेंगे साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो आप इश्वास नहीं करोगे खेलते खेलते मैं मार्शल आर्ट करने लग गया मैं मौडलिंग में आ गया एक्टिंग शुरू कर दी उन्होंने हर चीज में मुझे सपोर्ट किया अगर उस दिन मेरे पेरेंट्स ने ये ना समझाया होता कि मेरी स्ट्रेंथ किस चीज में है तो आज मैं सोच भी नहीं सकता कि ये नैशनल अवार्ट कभी मेरे हाथ पे उटा ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक वज़े से सुना रहा हूँ कुछ दिन पहले अखबार में मैंने पढ़ा था कि एक IIT के स्टूडेंट्स ने फासी लगा के आत्मा अत्या कर ली स्ट्रेस में था पढ़ाई के लिए उससे कुछ दिन पहले मुंबई में एक मैनेजमेंट स्टूडेंट ने एक फाइफ स्टा होटल के रूम से छलांग लगा कर अपनी जान दे दी एक्जाम में फेल हो गया था मैं कहीं ये भी पढ़ रहा था कि करीब आठ लाख लोग हर साल वर्ल्ड में अपनी जान खुद ले लेते हैं और उसमें तकरीबन डेड़ लाख लोग सिर्फ हिंदुस्तान से होते हैं और यंग लोगों में आत्महत्या के सबसे बड़े कारण जो होती है वो होती है पढ़ाई या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस क्यों तुम्हारी जान एक एक्जाम के माक्षीर से सस्ती हो गई है नहीं ऐसा क्या पढ़ाई कर रहे हो इससे तो देश के लिए सरहत पे जाक अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार आपको पैदा करने वालों को जि अब आप लोग अपने बच्चों के साथ डिनर टेबल पे बैटके बाते किया करते थे पूछा करते थी कि कैसा चल रहा है आपके दोस्त कैसे है पढ़ाई कैसी चल रही है आज आपका बच्चा आपको अपना स्ट्रेस कैसे बताएगा जब आप भी अपने फोन में आखे गार के बैटे हो और आपका बच्चा भी फेस्बुक पे फ्रेंड्स डून रहा है ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है तो आप फट से डॉक्टर को भूला लेते हो लेकिन अगर उसे दिमाग में स्ट्रेस हो तो हम बस एक लेक्शर जहा क्लीफ के लिए इसमें कोई शरम की बात नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज़ है कोई स्ट्रेस आए ना तो उसको बोल देना बहुत अच्छा है अपने अंदर घुलना उसको अंदर रखना दबा पर एक बहुत काम की बात फौवर्ड की थी एक हॉस्पिटल की ओपन हार्ट सर्जिरी यूनिट के बाहर एक शेर लिखा हुआ था मैं आपसे शेर करना चाहता हूं महां लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ तो आज खोलना ना पड़ता ओजारो के साथ भाईया मुझे एक प्रॉमिस करो कि आज प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो सल्यूशन है कहीं ना कहीं उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्माहत्य बिलकुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है अपना ध्यान रखो मिलते हैं फिर तिल दिन नेक्स ताम गुद्बाइ जय हुआ